फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech2Wake में। आप सभी को पता ही है मेरा यूट्यूब चैनल Tech2Wake है। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो समय समय पर मिलते रहें।
आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि मनरेगा में जब कोई काम स्वीकृत होता है तो उसकी क्या पूरी प्रोसेस होती है फ्रेंड्स, उसका टी एस ए एस कैसे जारी होता है, उसकी प्रक्रिया कहाँ से चालू होती है और किस स्तर पर ख़त्म होती है। तो आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आप मनरेगा में कोई नया काम स्वीकृत कराना चाहते हैं तो मनरेगा में नया काम स्वीकृत कराने की पूरी प्रोसेस क्या है। मतलब आपको मैं सबसे जो है वो स्टेप फर्स्ट से लेकर स्टेप लास्ट तक बताऊंगा कि मनरेगा में कोई नया काम कराने की पूरी प्रोसेस क्या है। तो देखिए चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले तो मनरेगा में जब हमें कोई नया काम स्वीकृत कराना होता है तो हमें सबसे पहले ग्राम सभा का प्रस्ताव लेना होता है। जिस दिन ग्राम सभा होती है उस दिन यह प्रस्ताव लेना होता है। मान लीजिए उदाहरण के लिए आप एक पशु सेट का काम स्वीकृत कराना चाहते हैं तो उसमें आप ऐसे ग्राम सभा में प्रस्ताव लेंगे कि पशु सेट जो है वो स्वीकृत, इनका जो है वो अनुशंसा की जाती है पशु सेट के लिए। तो इस तरह से ग्राम सभा का एक प्रस्ताव होता है। ग्राम सभा का प्रस्ताव होने के बाद संबंधित जीआरएस जो है वो इस काम को मनरेगा पोर्टल पर वर्क फीड करता है। जो काम ग्राम सभा द्वारा प्रस्तावित किया गया है उस काम को मनरेगा पोर्टल पर फीड करने का काम ग्राम रोजगार सहायक का होता है। तो ये दूसरा काम हो गया फ्रेंड्स। स्टेप टू हो गया कि ग्राम रोजगार सहायक ने मनरेगा पोर्टल पर उस वर्क को फीड कर दिए। उसके बाद तीसरा काम ये होता है फ्रेंड्स कि संबंधित उपयंत्री द्वारा कार्य का एस्टीमेट तैयार करना। जब ग्राम रोजगार सहायक अपने लॉगिन आईडी से जो है वो नया काम फीड करते हैं तो ये संबंधित उपयंत्री या बेयरफुट टेक्नीशियन के पास जाके वो काम शो होने लगता है। फिर संबंधित उपयंत्री उस काम का जो है वो एस्टीमेट तैयार करते हैं फ्रेंड्स, और एस्टीमेट तैयार करने के बाद वे अप्रूव के लिए इनको जो है वो सेंड कर देते हैं फ्रेंड्स एसडीओ के पास। मनरेगा में एसडीओ होते हैं जिन्हें हम सिंपली सहायक यंत्री कहते हैं। आप सभी जानते होंगे मनरेगा में सहायक यंत्री होते हैं। तो सहायक यंत्री की लॉगिन पे जो है वो देखने लगता है फ्रेंड्स वो काम। तो सहायक यंत्री फाइनली उसे टीएस को अप्रूव करते हैं। और जब सहायक यंत्री जो है वो इसमें सारे दस्तावेज फाइल वगैरह देखते हैं फ्रेंड्स, जो रिक्वायरमेंट होती है सारे दस्तावेज चेक करने के बाद सहायक यंत्री उस काम को जो है वो अप्रूव कर देते हैं। तो अप्रूव होने के बाद फाइनली ये काम फ्रेंड्स पहुंच जाता है ग्राम पंचायत के पास रिटर्न एएस के लिए, जिसे आप एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूव कहते कह सकते हैं या एडमिन अप्रूव भी कह सकते हैं। तो ये काम एएस के लिए ग्राम पंचायत के पास पहुंच जाता है। फिर ग्राम पंचायत अपनी लॉगिन आईडी से इससे संबंधित काम का जो है वो एएस जारी करते हैं। और एएस होने के बाद फ्रेंड्स फाइनली ग्राम रोजगार सहायक जो है वो भुवन मनरेगा एक एप्लीकेशन होता है फ्रेंड्स, उसके माध्यम से उस पर्टिकुलर काम का लोकेशन के साथ जियो टैग करके जो है वो मस्टर जारी करवा सकता है। तो ये कोई काम स्वीकृत होने की पूरी वैधानिक प्रक्रिया है फ्रेंड्स कि मनरेगा में जब कोई काम स्वीकृत होता है तो इतने स्टेप से होकर गुजरना पड़ता है। तो इस तरह से जो है वो पूरा काम स्वीकृत होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।